अब ये कोई कविता तो नहीं है पर ऐसे ही थोड़ी वह पंक्तिया लिखी है मैंने थोड़ी कविता की जैसी है और ये भी पोस्ट कर रखी है एक स्त्री अपने करोध को किस तरह शांत कर सकती है जो लड़किया होती है वो ज़्यादा बोलती नहीं है ज़्यादा कहती नहीं है पर उनको गुसा उतना ही आता है जितना लड़कों को आता है एक स्तिरी अपने करोध को किस तरह शांत कर सकती है उबलता खोलता हुआ उसका लगू जो आखों से अश्रू रूप में बहते हात पैर मारती होगी एकांत में वो चटानों पर माता फोड़ती होगी और अपने कोमल हातों को दिवारों पर मारती होगी किसी उमीद का फंदा डाल कर रोज फांसी चड़ती वह चुप चाप कई दफा खुद में चिलाती होगी कॉमल सा उसका हिदे जो हजारों सुईयों और जख्मों से घायल सा जरजर हुआ एक शब्द भी नहीं निकल पाता होगा शब्दों से पहले सिस्कियां उसका हिदे और कंठ रुद्ध करती होगी एक तो वह स्त्री जिसके क्रोद में भी कोमलता और विवेक जाए नहीं जाता उपर से वह एक नन्नी लेखिका जो उबलते भावों को कागज की तवचा पर उडेलती होगी और कागज उसकी हिदे की तरह फफोलो से भर गया होगा कर तो कुछ भी सकती है वो जिसके कारण उसको क्रोद आया होगा पर क्रोद की अधिक्ता बदल गई होगी करुणा में और प्रचंड उसका सिमट गया होगा एकोने में दिन रात विस्पोर्ट होगी होती होगी उस ज्वाला का अनुभव हर किसी को नहीं होता होगा जस्त्री के भीतर तपता होगा